I've been zoning, I've been zoning.
हे हेलो गाइस, तो कैसे हो सब लोग। तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग गाइस बताने वाले हैं कौन सा MP40 का स्किन बेस्ट है, कौन सा MP40 का स्किन आपको यूज़ करना चाहिए, क्या आपको इंक्यूबेटर का पॉकर MP40 निकालना चाहिए या नहीं निकालना चाहिए। सो गाइस सब कुछ मैं बताऊंगा, जितने भी अच्छा MP40 है सब कुछ मैंने इस वीडियो में ऐड किया है एंड आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप समझा दूंगा। सो वीडियो को गाइस पूरा एंड तक देखना। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर प्रेस कर देना। हम लोग ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स का वीडियो लाते रहते हैं। एंड गाइस इस वीडियो का लाइक एम रख रहे हैं थर्टी एट के लाइक, उम्मीद है आप लोग अड़तीस हज़ार लाइक एम कंप्लीट कर दोगे। जैसे कि आप लोगों को पता है हमारे चैनल का रीच जो है धीरे धीरे खत्म हो रहा है, तो प्लीज़ एक दोस्त के साथ शेयर करके अपने चैनल को डाउन होने से बचा लो अगर आप लोग आगे भी टिप्स एंड ट्रिक्स देखना चाहते हो तो।
तो
गाइस सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कंपेयर कर लेते हैं एंड देख लेते हैं गाइस पॉकर MP40 आप लोगों को लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए। बाकी मैं लास्ट में आप लोगों को दिखाऊंगा कि मेरा कितना डायमंड कटा MP40 निकालने में गाइस, ठीक है। तो अभी वीडियो को पूरा एंड तक देखो।
एंड
यहाँ पे पॉकर MP40 को छोड़ के जितने भी इंक्यूबेटर का MP40 था सब कुछ मेरे पास पहले से ही है, मतलब एबिलिटी बिल्कुल सेम सेम ही है, बस वहाँ पे कलर ऐड करके इंक्यूबेटर में डाल दिया गया है गाइस। ओके, तो अभी हम लोग सब कुछ देखेंगे गाइस एंड सबके साथ कंपेयर करेंगे।
सो
गाइस अभी हम लोग सबसे पहले गाइस देखेंगे पॉकर MP40 का एबिलिटी क्या है एंड गाइस इसका एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज क्या है गाइस, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आ चुके गाइस मेरे सामने। सबसे पहले पॉकर MP40 का कुछ एडवांटेज बता देता हूँ। चाहे एनिमी गाइस लेवल थ्री या फिर लेवल फोर का वेस्ट क्यों ना पड़ा हुआ हो, अगर आप उसको शॉर्ट रेंज से फुल स्प्रे मार देते हो इस MP40 से तो गाइस सामने वाला एनिमी जो होगा वो मर जाएगा गाइस, ठीक है। पॉकर MP40 का ये बहुत बड़ा एडवांटेज है, चाहे एनिमी लेवल थ्री या फिर लेवल फोर का वेस्ट क्यों ना पड़ा हुआ हो। जैसे देखा आपने मेरा दोस्त लेवल थ्री का वेस्ट पड़ा हुआ था, फिर भी मैंने फुल स्प्रे भी नहीं मारा, फिर भी वो बंदा मर गया। तो अगर आप फुल स्प्रे मारोगे लेवल फोर का वेस्ट के ऊपर तो वो पक्का मर जाएगा गाइस, ठीक है। ये फायदा है गाइस पॉकर MP40 का, बट शॉर्ट रेंज से। और इसका जो एबिलिटी है गाइस वो मैं बता देता हूँ। इसका एबिलिटी ये है double damage single rate of fire and range minus. तो गाइस देखो इसका एबिलिटी भी बहुत अच्छा है, double damage and single rate of fire. तो गाइस इसी के कारण जो है अगर आप किसी को भी शॉर्ट रेंज से मारते हो तो अच्छा खासा हेड आप मार सकते हो सामने से। एंड उसके अलावा अगर आप बॉडी पे भी चिपकाते हो ना फुल गोली तो भी वो एनिमी मर जाएगा गाइस, ठीक है। बट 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 इसका जो डिसएडवांटेज है वो बहुत खतरनाक है, क्योंकि गाइस इसका डिसएडवांटेज ये है गाइस इस पर सिंगल रेट ऑफ फायर है एंड उसके साथ साथ रेंज माइनस है। मतलब अगर आप एनिमी को थोड़ा सा भी लॉन्ग रेंज पे मारते हो ज़्यादातर गोली जो है फैल जाएगा और एनिमी के बॉडी पे लगेगा ही नहीं।
का तो इस
जैसे इस एनिमी को देखो मैंने इतना ज़्यादा डैमेज देने की कोशिश किया थोड़ा सा लॉन्ग रेंज से, बट गाइज इसको लगा ही नहीं ज़्यादातर गोली, ठीक है ना गाइज, क्योंकि गाइज इस पे सिंगल रेट ऑफ फायर है एंड गाइज रेंज माइनस है। सिंगल रेट ऑफ फायर होने के कारण गाइज आपका जो गोली होता है वो लॉन्ग रेंज पे थोड़ा बहुत फैल जाता है, मतलब आपका जो एम होता है वो बहुत बड़ा हो जाता है गाइज, ठीक है। इसी के कारण जो है आप मिड रेंज या फिर लॉन्ग रेंज पे इस MP40 को यूज़ नहीं कर पाओगे, ओनली अनलिमिटेड ग्लू वॉल पे और शॉर्ट रेंज पे इस MP40 को अच्छे से यूज कर पाओगे।
एंड गाइज एकदम ही क्लोज रेंज पे शॉर्ट गन वालों के सामने ये MP40 भी नहीं टिकेगा, बट इस MP40 पे हेड शॉट लग सकता है एकदम क्लोज रेंज पे अगर आप जंप करके मारोगे तो गाइज, ठीक है।
ठीक है।
गाइज अभी बढ़ते हैं हमारा सेकंड MP40 की तरफ। तो हमारे जो सेकंड MP40 है वो है गाइज मैकेनिकल MP40, जो गाइज आप में से बहुत सारे बंदे को फ्री में भी मिला था और कुछ दिन पहले गाइज यहाँ पे स्टोर पे भी आया था गाइज, ठीक है। तो ये जो MP40 है गाइज इस पे है double damage and single range, उसी के साथ साथ इसका जो माइनस पॉइंट है वो है guys reload speed. So guys मेरे ख्याल से मैकेनिकल MP40 का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है गाइज रैंक गेम पे, क्योंकि गाइज इस पे सिंगल रेंज मिलता है, उसी के साथ साथ डबल डैमेज मिलता है। तो गाइज देखो डबल डैमेज के कारण आप शॉर्ट रेंज पे अच्छा खासा डैमेज दे सकते हो एंड गाइज रेंज मिलता है, इसका मतलब ये है आप अच्छा खासा ड्रैग शॉट इससे लगा सकते हो।
मिड रेंज
से भी आप अच्छा खासा हेड शॉट मार सकते हो इस MP40 से। और गाइज जैसे कि आप लोगों को पता है गाइज हेड शॉट मारने के लिए थोड़ा सा मिड रेंज मेंटेन करना जरूरी है, तो इस पर रेंज मिलता है। तो गाइज आप थोड़ा सा अगर मिड रेंज मेंटेन करोगे तो आप किसी भी बंदे को जो है ऐसे ही उड़ा दोगे हेडशॉट से, ठीक है। तो बॉडी शॉट मारने की आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगा। एंड आप इस MP40 को अनलिमिटेड ग्लू वॉल पे भी यूज कर सकते हो गाइस, बहुत ही अच्छा एमपी है। सबसे जरूरी बात, आप इस एमपी को गाइस रैंक गेम के अंदर यूज करना, देखना कितना अच्छे से हेडशॉट लगेगा।
सबसे
मतलब रैंक गेम का किंग है ये MP40 guys, समझ रहे हो। मतलब डैमेज भी अच्छा खासा देगा, हेडशॉट भी लगेगा, सब कुछ लगेगा। और इसका जो डिसएडवांटेज है वो है गाइस रीलोड स्पीड। रीलोड आप कर सकते हो कवर के अंदर रह के गाइस, समझ रहे हो ना। तो ये बढ़ता हमारा थर्ड एमपी की ओर। तो थर्ड एमपी जो है गाइस वो भी बहुत ही अच्छा MP40 है, जो कि हमारा इंक्यूबेटर का ब्लू वाला और गाइस यहाँ पे ब्लैक वाला MP40, जिसका एबिलिटी है guys single rate of fire, double magazine and range minus है गाइस।
तो रेंज
रेंज माइनस होने के कारण गाइस ये MP40 भी मतलब पहले वाला जो पोकर MP40 है उसी के जैसा है, बट गाइस इस पे मैगजीन मिल जाता है, तो शॉर्ट रेंज के अंदर भी ये अच्छा चलता है और अच्छा हेडशॉट लगता है गाइस, क्योंकि ये MP40 मैं बहुत बार यूज़ कर चुका हूँ अनलिमिटेड ग्लूवल के अंदर। तो अनलिमिटेड ग्लूवल के अंदर आप इस MP40 को यूज़ कर सकते हो। बाकी यहाँ पे गाइस लॉन्ग रेंज के अंदर ये MP40 बिल्कुल भी डैमेज नहीं देता और इसका जो एम होता है वो बहुत बड़ा हो जाता है और बहुत ही ज़्यादा रिक्वेल करता है। मेरा मतलब है कि गाइस मिड रेंज के अंदर ये MP40 का जो एम होता है वो बहुत बड़ा हो जाता है और एनिमी को डैमेज ही नहीं पड़ता गाइस, समझ रहे हो ना।
मेरा ठीक है।
मतलब शॉर्ट रेंज पे आप अगर जंप शॉट लगाओगे तो अच्छे से हेड शॉट लग जाएगा, बट यहाँ पे देखो इसका जो गोली है सिंगल रेट ऑफ फायर होने के कारण गोली मतलब मैगजीन बहुत जल्दी जल्दी खाली होता है और इसका एम देखो कितना बड़ा हो गया, इसी के कारण ये बहुत ही ज़्यादा रिक्वेल कर जाता है गाइस, समझ रहे हो। तो हेडशॉट बहुत ही कम लगता है गाइस मिड रेंज पे एंड शॉर्ट रेंज पे अच्छा खासा ड्रैग शॉट लग जाता है, बट मैं कहूँगा ये MP40 use मत करो। यूज़ करना है तो वन वर्सेस वन पे कर सकते हो या फिर क्लैश स्क्वाड पे कर सकते हो, बट रैंक गेम के अंदर मैकेनिकल बहुत ही अच्छा MP40 है गाइस। एंड अगर आप लोग हेडशॉट मारना सीखना चाहते हो MP40 से तो कोई सा भी MP40 से आप हेडशॉट मार लोगे। तो हमारा जो फोर्थ MP40 है वो है फ्री वाला MP40, जो कि डबल रेट ऑफ फायर वाला है। तो ये गाइस मैं कहूँगा अनलिमिटेड ग्लू वॉल पे आप शॉर्ट रेंज से यूज करो। लिमिटेड एमओ के लिए ये MP40 बना नहीं है, ये अनलिमिटेड एमओ के लिए बना है। तो गाइस अनलिमिटेड एमओ पे आप इस MP40 का यूज कर सकते हो। एंड शॉर्ट रेंज के अंदर अगर आप कूद के मारते हो ना किसी को तो ओनली रेड नंबर्स दिखाई देगा गाइस। जो सिंगल रेट ऑफ फायर वाला MP40 है एंड मैकेनिकल MP40 है, उस दोनों को आप जो है रैंक गेम के अंदर यूज कर सकते हो।
कि समझ
मैंने अपना राय दे दिया यहाँ पे, एंड मैं शॉर्ट गन यूज़र हूँ तो गाइज मैं शॉर्ट गन ही यूज़ करूँगा गाइज, बाकी आप लोगों का मर्जी, आप लोग क्या करना चाहते हो क्या नहीं करना चाहते हो। एंड अभी आप लोग देख लो गाइज मेरा पोकर MP40 निकालने में कितना डायमंड लगा। उसके बाद आप लोग सोचो कि पैसा इतने आसानी से नहीं मिलता गाइज, तो थोड़ा सोच समझ के ही खर्च किया करो गाइज, ठीक है ना। तो अभी मैं देख दिखाता हूँ आप लोगों को, देख लो गाइस। अभी मैं यहाँ पे आंख बंद करके फटाफट स्पिन कर दूंगा। एंड गाइस देखते हैं कितने डायमंड के अंदर मेरा जो है पोकर MP40 निकलता है। बस मेरे को दो ब्लू प्रिंट चाहिए, देख सकते हो मेरे पास सात स्टोन एंड एक ब्लू प्रिंट पहले से ही है। मेरे पास 500 डायमंड पहले से था, तो मैंने स्पिन किया, दो स्टोन एंड एक ब्लू प्रिंट मेरे को मिला गाइस। तो वो बस ललचाने के लिए दिया था, तो अभी हमने टॉपअप किया। तो अभी देखते हैं गाइस हम लोगों को दो ब्लू प्रिंट कब तक मिलता है गाइस। एंड दिमाग घूम रहा है गाइस, मैं फटाफट कर देता हूँ स्पिन, क्योंकि मैं खुद का बर्बादी होते हुए नहीं देख सकता गाइस। देख सकते हो फिर से स्टोन दे दिया, मतलब दो स्टोन दे दिया, एक ब्लू प्रिंट तक नहीं दिया। हजार डायमंड मेरा ऐसे ही निकल लिया गाइस।
गाइस यहाँ पे मैं।
फटाफट टॉपअप कर लेता हूँ एंड फिर से जो है पाँच पाँच करके फटाफट स्पिन कर देता हूँ, क्योंकि गाइस मेरे से मतलब सब्र नहीं हो रहा है गाइस। जो होना है जल्दी जल्दी हो जाए, मेरा बस एक लिमिट है गाइस, उस लिमिट को क्रॉस मैं नहीं करूँगा। अगर मिलना है तो मिले, वरना मैं छोड़ दूंगा गाइस, ऐसा मैंने सोच लिया था पहले से ही। तो गाइस अभी देखते हैं मिलता है कि नहीं मिलता। अभी देख सकते हो फिर से डायमंड खाली हो गया, तो मैं बस अभी हज़ार डायमंड टॉपअप करूँगा। अगर निकलेगा तो सही है, अगर नहीं निकलेगा तो छोड़ दूंगा। गाइज ये MP40 best नहीं है गाइज, सारे के सारे MP40 अपने अपने जगह पे बेस्ट है गाइज, ठीक है ना। जैसे कि मैंने आप लोगों को कंपेयर करके दिखाया। तो गाइज अगर आप लोग लेना चाहते हो तो भाई आपका बहुत बड़ा कटने वाला है, मैं बोल रहा हूँ चार पाँच हज़ार तो लग ही जाएगा अगर आप पहले से निकालोगे। एंड अगर आपके पास स्टोन एंड ब्लूप्रिंट वगैरह है तो आप लोग कर सकते हो भाई, दो तीन हज़ार के अंदर निकल जाएगा। जैसे मेरा निकला गाइस दो हज़ार के अंदर, देख सकते हो, ठीक है ना गाइस। सब कुछ आपके सामने है, अभी आप लोग क्या करना चाहते हो आप लोगों का मर्जी गाइस, मैं रोकूंगा भी नहीं, कुछ भी नहीं करूंगा गाइस, ठीक है ना। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।